हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की एक और नई वीडियो में। मैं अथर्व। तो आज की इस वीडियो में आपको मैं किसी कार का ओवरव्यू नहीं देने वाला हूँ। तो ये कार जो है, जो हमारी family ओन करती है, तो इसके बारे में आज की इस वीडियो में आपको मैं एक नेगेटिव पॉइंट्स बताने वाला हूँ। तो इस कार को हो चुके हैं दस महीने। तो ये एक कार का मैं एग्जैक्ट वेरिएंट बताता हूँ। तो वो है इसका Hyundai Venue SX, जो IMT के साथ आता है, जिसका ये नया ट्रांसमिशन जो Hyundai ने लॉन्च किया था पिछले अगस्त में, और हमने ये बाई करी थी ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को। तो ऑलमोस्ट टेन मंथ्स हो चुके हैं और उतना टाइम काफ़ी हो जाता है इसकी बुराइयों, मतलब इसकी डाउन साइड्स के बताने के लिए क्या डिसएडवांटेजेस है। तो स्टार्ट करते हैं इसके डिसएडवांटेजेस से। मैं तो मैं स्टार्ट करता हूँ। तो पहला मुझे डिसएडवांटेज लगा इसका एक कलर। तो कलर के बारे में ये बताऊँ तो इसमें कोई ब्लैक कलर नहीं आता, तो यही इसका एक कह सकते हैं डार्क कलर है रेड के साथ। तो ये कलर मेंटेन करने में काफ़ी हार्ड जाता है, मतलब इसे साफ़ रखने के लिए आपको रोज़ धोना पड़ता है। अभी तो फ़िलहाल बारिश हुई है तो ये थोड़ा अच्छा लग रहा है, पर अगर बात करूँ गर्मियों के दिनों की, आ, मतलब जो मई और जून के, तब ये काफ़ी गंदा होता है। मतलब अगर आप कौन से ऐसा धूल वाली रास्तों से चलाते हो इसे, तो काफ़ी सारी धूल इसमें चढ़ जाती है। तो ये कलर काफ़ी हार्ड टू मेंटेन है, पर दिखता काफ़ी अच्छा है और Hyundai भी इसे ही मार्केट करता है। और मतलब दो ही कलर इसके ज़्यादा मतलब रोड पे मैंने देखे हैं, एक तो इसका डेनिम ब्लू, नहीं तो पोलार वाइट। तो इसका पहला डिसएडवांटेज आप कह सकते हैं, मतलब नेगेटिव पॉइंट जो मुझे लगा। सेकंड आते हैं इसकी ग्रिल पे। तो ये ग्रिल अभी मतलब थोड़ी बारिश हुई तो काफ़ी अच्छी दिख रही है। देखिए इसी क्रोम के पीछे से काफ़ी प्रीमियम लगती है, पर इसमें काफ़ी ज़्यादा धूल ये जमा होती है। ये देखिए ऐसा, अभी ये देखिए थोड़ा थोड़ा आप देख रहे हैं तो ये काफ़ी गंदा लगता है। अगर गंदा हुआ मतलब काफ़ी धूल चढ़ गई तो, तो ये साफ़ करने में भी काफ़ी मुश्किल जाता है इस कलर से, तो इसे साफ़ करने में और ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ग्रिल को आपको काफ़ी मेंटेन करना होगा वही शाइन देखने के लिए। थर्ड जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है Venue के बारे में, वो है इसकी हेडलैम्प्स। अगर आप देखते हैं यूट्यूब पे काफ़ी ज़्यादा वीडियोस इसकी हेडलैम्प्स की ही कंप्लेन आती है, फेसबुक या किसी भी इसकी ग्रुप पे इसकी हेडलैम्प्स की ही काफ़ी ज़्यादा शिकायत होती है। तो इसमें आपको देख रहे हैं, आपको ये प्रोजेक्टर सेटअप मिलता है हैलोजन में, ये कॉर्नरिंग फंक्शन, ये इसकी है इंडिकेटर्स, और ये इसकी काफ़ी यूनिक डीआरएल। तो प्रॉब्लम ये है कि इसका कोई थ्रो ही नहीं है। मतलब अगर आप आपके फ्रीक्वेंट हाईवे ड्राइव्स होते हैं, नहीं तो आप रात में ज़्यादा गाड़ी चलाते हैं और बारिश है तो आपको कुछ विजिबल नहीं होता। मतलब इसका थ्रो कह सकते हैं काफ़ी गंदा है। कॉर्नरिंग लैम्प्स अपना काम करते हैं पर वो भी इतने इफ़ेक्टिव नहीं है, और फॉग लैम्प्स की तो कोई यूज़ ही नहीं है। मतलब एक तो दिए हैं इतने छोटे से, और अगर ये बल्ब की बात करूँ तो घर का भी बल्ब इससे ज़्यादा ब्राइट होता है। तो यही इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। जब से Venue लॉन्च हुई है तब से यही इसका एक बड़ा कह सकते हैं नेगेटिव पॉइंट है, सभी लोग इसके बारे में कंप्लेन करते हैं, तो मुझे भी खास कुछ अलग बात करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसमें एच आई डी देते, मतलब Hyundai एच I D देता, नहीं तो एक पावरफुल बल्ब देता, नहीं एल ई डी सेटअप देता, क्योंकि इंटरनेशनल वेरिएंट जो Venue का आता है उसमें आपको फुल एल ई डी का सेटअप मिलता है। तो वही आप इंडिया में भी अगर Hyundai करता तो ये काफ़ी अच्छा होता। तो headlamps is a big no. तो और एक बात इस वेरिएंट के बारे में, स्पेसिफिकली एस एक्स वेरिएंट की, तो I am T के साथ थोड़े फीचर्स डिफ़र करते हैं, जैसे किया सेल्टॉस में करते हैं, पर उतने ज़्यादा नहीं करते। और और एक बात जो इसकी रीशफलिंग हुई थी इस साल, मतलब जो चेंजेस आए थे उसमें एक और बात, जो एस एक्स वेरिएंट है वो अब एलॉय व्हील्स के साथ नहीं आता। पहले जो आते थे इसमें एलॉयज़ आते थे, पर अभी इसमें स्टील व्हील के साथ एक स्टाइलाइज व्हील कैप्स आते हैं। वो थोड़े मतलब उतने ज़्यादा सुंदर तो नहीं लगते, पर उसका डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। सेम व्हील आते हैं पर कोई व्हील मतलब एलॉय नहीं, सिर्फ व्हील कैप। तो वो एक चेंजेस हुआ है। I am T की आपको यहाँ पे बैजिंग मिलती है, ये I am T का वेरिएंट है जिसमें क्लच नहीं आता, पर आपको शिफ्टिंग आपको मैनुअली ही करनी पड़ेगी। तो ये मैं ऐसे डिसएडवांटेज तो नहीं कहूँगा, पर ये लॉक अनलॉक करने पे फोल्ड अनफोल्ड नहीं होते, और इसका जो साउंड है, जो लॉक अनलॉक करने पे आप म्यूट कर सकते हैं। जस जब से ये बी एस सिक्स में जब ट्रांसफॉर्म हुई थी कार, मतलब जब से बी एस सिक्स में आने लगी है, तब आप वो म्यूट कर सकते हैं। तो वो इसके बारे में काफ़ी अच्छी बात है। हैंडल्स आपको कोई क्रोम पे ना मिलके, ये आप वेरिएंट आप देख रहे हो तो एस एक्स ऑप्शनल के नीचे ही आता है, पर कोई आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर नहीं देती कंपनी, ना ही आपको मिलता है क्रोम डोर हैंडल। तो साइड से उतना कुछ नहीं है मतलब नेगेटिव, पर ये जो पार्ट है इसका, ये काफ़ी गंदा ही रहता है। मतलब इसे आप कितना भी मतलब कपड़े से ये कर लो, मतलब साफ़ कर दो, पर ये गंदा ही रहता है। मतलब कोई भी थोड़ा सा भी आप रफ़ चलाते हो तो वो और गंदा दिखता है कलर के साथ। तो वो एक है इसके बारे में। तो अब चलते हैं बैक बैक्स प्रोफाइल पे आपको क्या मतलब मिसेस मिलते हैं। तो Hyundai ने कुछ सिली मतलब कहते हैं ना कॉस्ट कटिंग की इसके साथ। तो एक तो आपको यहाँ पे एक टॉप मॉडल मतलब टॉप से एक ही नीचे है, पर आपको कोई वाइपर आप नहीं देते। तो अभी बारिश के समय वो बहुत ही यूज़फुल एक फ़ीचर है। और एक और सिली सिली से मतलब कह सकते हैं ना, मतलब वो कॉस्ट कटिंग की है जो है इसकी रिवर्स पार्किंग सेंसर्स की। तो इतनी बड़ी मतलब ये ऑलमोस्ट साढ़े ग्यारह लाख की गाड़ी, मतलब अभी तो बारह लाख की हो गई। तो वहीं पे आपको दो ही रिक्वेस्ट सेंसर देती है Hyundai, एक और उधर एक। तो जो आप जब रिवर्स लेते हो कैमरा की तो फीड अच्छी है, उसमें कोई दो राय नहीं है, पर जो मतलब आप जब एल शेप में आप रिवर्स लेते हैं, जो इस पार्ट में जो ऑब्स्टिकल्स आते हैं वो डिटेक्ट ही नहीं कर पाती कि कितने बार तो ये गाड़ी टच हुई है इसी वजह से। और ये आप थोड़ा इस साइड भी देते थे ना, Hyundai इस साइड भी देते ना, थोड़ा ठीक होता, पर सिर्फ दो ही दिए, मतलब बलेनो और वो सब छोटी सेगमेंट की गाड़ियों में भी चार आते हैं, पर इसमें सिर्फ दो दिए। सोनेट में भी दो आते हैं और इसमें भी दो ही आते हैं, तो एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज लगा। टेल लैम्प्स के बारे में मतलब अच्छी दिखती है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब चलते हैं इसकी पिछली सीट्स, मतलब सीट्स के बारे में अगर बताऊँ तो इसकी जो सस्पेंशन है ना, जो काफ़ी मतलब स्टिफ बनाया है Hyundai ने। तो वो प्रॉब्लम क्या होता है जब गाड़ी मतलब ऐसे रास्तों से नहीं तो आ, मतलब गड्ढों में से जाती है तो पीछे बहुत इफ़ेक्ट होता है, मतलब पूरे पीछे के पैसेंजर्स हिल जाते हैं, मतलब आ, उतना कंफर्टेबल नहीं है जितना आप आगे बैठते हो। तो पीछे के सस्पेंशन Hyundai ने थोड़े ज़्यादा स्टिफ किए हैं, वो थोड़े आप कंफर्ट के लिए बना देते तो वो एक अच्छी बात होती। एक और जो सिलिमस मुझे लगा इसमें है, जो आप सीट ना ही सिक्सटी फोर्टी में स्प्लिट कर सकते हैं, ना आपको यहाँ पे आर्मरेस्ट मिलता है। तो वो एक बात है जो आप इसमें मतलब आर्मरेस्ट नहीं है तो एक डिस्कम्फर्ट आप कह सकते हैं। आर्मरेस्ट होता तो और थोड़ा कंफर्टिंग ड्राइव होता। एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट ज़रूर मिलते हैं, पर कोई आर्मरेस्ट या सीट का स्प्लिट नहीं मिलता। तो इंटीरियर्स में आपको क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं इसके तो मैं आपको बताता हूँ। तो इसे अनलॉक कर लेते हैं। तो साउंड तो मैंने अभी म्यूट नहीं की है, पर ये देखिए इसका जो मिरर है वो ओपन नहीं हुआ अब। तो अंदर बैठ के देखते हैं और देखते हैं इसमें क्या है कमियाँ। तो अंदर की अगर बात करूँ तो कोई पुश स्टार्ट स्टॉप बटन नहीं मिलता, टॉप से एक नीचे होकर भी। और तो हेडलैम्प्स बंद। हाँ, इसमें जो मुझे एक कमी लगी वो है इसकी अभी अंदर आपको कोई सनग्लास होल्डर नहीं मिलता। क्यों क्या मालूम, मतलब जो अभी सभी गाड़ियों में आता है क्रेटा और सोनेट जैसी, पर इसमें वो कम्प्लीटली ओमिट ही कर दिया, मतलब टॉप मॉडल में भी नहीं है। तो आपको स, मतलब सनग्लास रखने के लिए आपको यहाँ पे रखने पड़ते हैं। जो ये स्टीयरिंग व्हील आता है वो आपको आ, मतलब एडजस्टमेंट के लिए सिर्फ आपको हाइट का मिलता है, मतलब मैं आपको दिखाता हूँ। तो सिर्फ आप ये हाइट हाइट के लिए कर सकते हैं, रीच के लिए आप नहीं कर सकते। आई ट्वेंटी में आता था पर इसमें क्यों वो मिस कर दिया पता नहीं। एक जो ख़ास बात जो मैं इस वेरिएंट के है वो है इसके I am T transmission. ये देखिए इसका I am T transmission जिसके गियर्स है, पर इसमें आपको कोई क्लच नहीं मिलती। तो अगर आप I am T लेते हैं एस एक्स में तो आपको ये अलग टॉप मॉडल की आपको यहाँ पे एम आई डी मिलती है, मतलब इसमें आपको वो कट्स वाले आ, कोई मतलब वो कप्स नहीं आते एम आई डी में, तो वो एक अच्छी बात है। क्रूज़ कंट्रोल सब है इसमें। ऑटो मतलब I R V M की अगर बात करूँ तो वो भी आपको यहाँ पे नॉर्मल ही मिलता है। बलेनो जैसी गाड़ियों में आपको ऑटो I R V M मिलता है और इसमें मिस कर दिया तो वो एक कॉस्ट कटिंग है।
और अगर आप म्यूज़िक चलाते हैं तो अब ये 10 महीने होने के बाद जब आप इसमें बेस बढ़ाते हैं तो ये डोर काफ़ी वाइब्रेट करते हैं, तो डाउन the line आपको इसमें मतलब डैम्पिंग करानी पड़ेगी। एक और सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है इसकी माइलेज। अगर बात करूँ इसकी इंजन की, ये है वन लीटर टर्बो पेट्रोल का वेरिएंट जो निकालता है 120 पीएस की पावर और 173 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। इंजन एक नंबर है, मतलब कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, पावरफुल है, टर्बो लैग है ज़रूर, पर इसकी माइलेज है, मतलब अभी हम जो हाईवे ड्राइव करके आए हैं, मतलब ऑलमोस्ट 500 टू 600 की जो कल करके आए थे, तो उसमें ये इसने माइलेज दी सिर्फ 12.9 की, मतलब हाईवे पे भी इतने ये कम दे रही है। तो अगर आपको माइलेज चाहिए तो आप काफ़ी मतलब क्रूज़ कंट्रोल पे आप डिपेंड हो सकते हैं, नहीं तो ये इतनी ख़राब माइलेज देता है। मतलब ये 12.9 की मतलब ये काफ़ी कम हुई। ये जो टॉप इसने दी थी मतलब जो है वो 16 या 17 की, पर जैसे ही आप सिटी में चलाते हो तो ये इससे भी कम जाती है, मतलब 8 टू 9 की के एम पी एल माइलेज देती है। तो ये इसके बारे में एक सबसे बड़ा डिसअपॉइंटिंग फीचर लगा। बाकी के फीचर्स आपको मतलब इसके नेगेटिव्स के मामले में बात करूँ तो इसकी अच्छाइयाँ बहुत सारी है, काफ़ी फीचर्स मिलते हैं, इंक्लूडिंग ये सनरूफ। ये देखिए सनरूफ भी काफ़ी आपको अच्छी मिलती है, पर जो नेगेटिव पॉइंट्स थे वो मैंने आपको बताए, तो वो थोड़े सिली आपको यहाँ पे मिसेस मिलते हैं। तो यही थे इसके नेगेटिव्स जो Venue के साथ आते हैं, मतलब जो थे मैंने वो आपको सब बताए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। And thank you so much for watching.